मंडल आएक्त दिपक रावत ने आएक्तु केम्प कर रहे ले हल्दुआनी में कुमाउ मंडल के परियादियों की जनता दर्बार लगा कर जन समस्यां सुनी जनता दर्वार में पर्यादियों ने पारवारिक विवार, तीसी, निजिवूमी, विवार, ब्रजुस्व, सड़क, विद्यू, दुरूजगार, आपदा, पेज़ल सहे तमाम शिकायतें दर्स की गई हैं सबसर पर منदल हैकतने पूर्वार में जनता दर्वार में आई शिकायतों के परगरान के संबंद में शिकायत करता और अधकारियों को बुलाकर समस्या का समधहान किया आपको बता दे कि आएकतने ने नेहर मामले को लेकर मुखभी हंता सुचवाई से बात कर बताया कि नहर की मरमत के लिए लगबग पांच करूर का एस्टिमेट शासन को भीज़ गया है आयक्त ने बताए कि जल्दी शासन इस्टर से एस्टिमेट सुईकरत करा दिया जाएगा आयक्त ने कहा कि जनपतर बार में भूमी जालसाजी के लगबग 25 केस आ चुके हैं आयक्त ने कहा कि भूमी समदित बार जो वर्षों से नयालयों में लंबेत हैं समयवद्ध तरीके से उनका समधान करने के नरदेश सभी उपजलादिकारियों को दिये हज़द्वानी से दीपक अधिकारी की रिपोर्ट पानी जाके एकत्रित होता है और वो एरिया डूपता भी है तो इसको सॉल्फ करने के लिए तो पहले से डेनेश प्लान हमारा वर्षों में विचारा धीन है तो कंसर्ण डेपार्टमेंट जो की इसके इसमें एरिगेशन है उनसे कहा गया है कि इसको वो इसमें शामिल करें ताकि जो रक्सिया नाले में पानी जाता है उसकी निकासी हम और आगे भाकडा में कर सके पहले भी कमिशनर साब मौके पर आये नहर चूट गई है गौलापार की पिसले डेड़ साल से दो साल से हम दो परसान है इस साल तो एक तो बारिश नहीं ओर रही उपर से नहर टूट गई है हम लोगों किसान जो है साथी कर्मन और निर्मान कारी किया जा रहा है बहरी वेक्तियों दा रहा है इसका हम पूर्ज और विरोज करते हैं